लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकुन को प्रेस करें 1989 में जम्मू और कश्मीर में आतंक वाद ने सोर पकड़ा अनकिनत बेकुना हमाले गए तब लाखों कश्मीरियों ने इज़त और जान बचाने के लिए कश्मीर छोड़कर अपने देश के दूसरे प्रांकों में ठिकाने ढूंडे लाखों लोग जम्मू और उसके आसपास के कैम्पों में रहने लगें कई कैम्प तो सिर्फ तम्मू के थे जहां लोग भगवान से दिनराथ प्रातना करते कि कब कश्मीर में अमन खायम हो और कब वो अपने घरों को लोड़ने हैं अरे आप लोग अरे मेरे बच्पन के दोस्त मेरे भाई महमद अली कैसे हो भाई अरे आज को रशिलाल पंड़त के वारे ने आरे हो गए अरे राश्री पेटी पापा जब तक आप पूजा कर रहे थे मैंने तो इने गर्मा गर्म चाय भी पला दी शाबाज पेटी पादली जब मैं स्री नगर मा रहा करता था न तो मैं अपने मेमानों को केसर का दूर पिलाया करता था केसर के खेट थे मेरे लेकिन आज इतना भी केसर नसीब नहीं के भगवान के माथ्य पर चलिक लगा स्कून पापा कनया यह देखिए गुलार दीदी से राखिवी बंदू आया थोड़ी सी देर हो गई क्योंकि इन बुड़ी मा को साथ लाना पड़ा कौन है यह बड़ी पी अरे यह मुझे श्री नगर में मिल गया था मैंने इससे कहा मुझे बंबई से जम्मू आने वाली गाड़ में किसी से मिलना है तो यह मुझे ए मिलिटरी ट्रक में बिठाकर यहां ले आया अरे हाँ पंडित रोशनलाल गुल्रोश को भी आज मुंबई से आना था लेकिन ख़ाबर मिले है कि वो आज नहीं कल आ रहा है पंडित जी पाइसाब ने अपनी बेटी गुल्रोश से तोड़कर बहुत अच्छा किया हाँ हाँ अच्छा पकड़ी गई हमें उल्लू बनाती है हाँ भी गुल्रोश बनाती है बेटी गुल्रार तु अपनी माबाप के गोद में कम तेरे चाचा और मामा रोशनलाल के गोद में ज्यादा के लिये है तो इसमें क्या जूटे इसलिए तुम्हे श्री नगर से अपने मामा जी के कैप में मैं अपने मामाजी से मिलने आई हूँ जी जिरो बेटी अपनी रोशनी से मिलने क्यों बिलकुल गुल्नार दीदी गुल्रोश भाई से नहीं हम से मिलने आई है तो शनलाल याद है तुम्हे हम दोनों बच्पन से सा शेनाई बजाते रहे लेकिन अनकस्म है उस पाक परवर्दिधार की जब तक जमू कश्मीर में रूटी हुई खुशियां वापस नहीं आ जाती मैं शेनाई नहीं बजाओंगा जानते हो मुहमद अली मने भी अपनी शेनाई बखसे में बंद कर रखी है लो रोशनलाल इसका वक्त को भी बंद कर दू जब तक कश्मीर में वालीशा जैसे राक्षर जिंदा है यहां खुश्यों का शादी होता रहेगा अल्ला करे कल मरता आज ही मरे वालीशा वालीशा खुदा हाफिर भरे बास बास खामुशी से जाओ यह कौन सा कैल है भाय जाद मेरा बाई अलीशा हमारे पास इंदुस्तानी फौजीों की वर्दिया है हां है बहुत है तो वस अपने आद्मियों को ले जाओ इंदुस्तानी फौजी बनाओ और इन सब लोकों को खत्म करता हो ओ इंदुस्तानी फाज बदनाम होगी तभी तो पड़ों सी मुल्क हमें माला माल करेगा क्यों कुल खान ठीक मलेशा ठीक भाईजान लोगों को मारा हमने और बदनाम हुई हिंदुस्तानी फाज और कल इसी वज़े से सब पार्टियों ने माया सेरी नगर ब jijए काईलान किया है कल तोड़ फोड़ोगी लूट ना होगी और उस लूट मार में एक बहुत बड़ा हिससा हमारा होगा भाई जान हमारा है रहस कि बात बहुत उदास हूँ आप उदास हैं क्यों बाइजान क्यों जब से रोशन लाल अपनी बेटी रोशनी को यहां से ले गया है इसकी जिंदिगी में अंदेरा ही अंदेरा चाग है नजाने उसका मखथ मुझे जलाने में क्या मिलता है अलीशा पापा मैं तुम्हारी बेटी रोशनी को अपने बड़े भाई वली वीशा के लिए तौफ्य के रूप में लेके जाऊंगा। तौफ्य में तुम्हारे भाई को तुम्हारी लश में लेगी तौछा लाल। कविनो, सर फिरो तुम्हारे जैसे मौत के सुदागरों की वज़े से हम घर से बेगार होकर यहां कैमपबे रहते हैं अरे कमबक तो यहां तो हमें चैन से रहने दो बशीरा, जरा इनको नमोना तो दिखाओ बंद करो मौत के सुदागरों कमीने, छोड़ों इस मेरी बिटी को कात्रों के हाथ मेरी बिटी को नहीं चुछाए रोषनी को तो हम लेके जाएंगे पंडित रोषनी, घुल्रोष और तम को जाना होगा मैं बिटी, घुल्रोष यह तुम क्या क्या रही है हाँ पंडे जी रोशनी को तो हम लेकर जाएंगे ही यह यह कौन क्या रहा है हाँ आपके जिगरी दोस्त मौहमद अली का बेटा गुल्रोश कह रहा ही है मेरा भाई जो बच्पल से मुझसे राखी बनवाता रहा इत पर यह देता रहा मुझे जो यह चलेंगी हाँ बारूश भटेगा अनकिन त्लाश होंगी यहाँ नारे तद्दूर अल्लाव अक्बर पापा गुल्रोश भाईनी तो कमाली कर दिया तो खेला है किसकी गौद में है मेरी पापा की गौद में तुम जैसे मुठी बर्गदार आसमान से बड़े हिंदुस्तान का कुछ नहीं बिगाड सकते पंदर एट अपोल तैंक्यू करेगा मेंचन नाट भाईया रोशनी जीदी कहा जा रही है तॉनल साब के पास मिलिटरी को बुलाने है अच्छा तुम लोग जीपे लेकर मुझे पुलवल रास्ते पे मिलो मैं रोशनी को देखता हूँ जाओ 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 खियाओ जाओ भाओ जाओ याँ ताच करें ये तो मिल्टरी की जीप है तुम जो भी हो ताम ने आप अरे ये तो अपना बाबू है हिंदुस्तानी फॉजी हट जा अली शाह के राते से हिंदुस्तानी फॉजी रास्ते से हटते नहीं रास्ते से हटाते हैं कर दो कर दो झाल झाल अगर अगर इस लड़की किसे मिली चाहता तो सामने आ तेरा फाजी तो चूहा निकला चूहा घुस गया डर के मारे बिल के अंदर छraftके अो बजका तेरा, झालए विलाए उनल आपाई धुई! प्र चूहा वोगा सा निकलाए उनलुए रपकी को बफ़की कैसा बेल काहती है, भी कैसे विली का, वोटे एमारे वी वी तो उनलुश बपका घडली का प SERद हो विला खूँ़। हुआ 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 हु अछो! इसको हिफाजर से बंद कर दो देखता हम ज़े कार बंद करके रखता इदर साजी तुए छड़ूगा नहीं मैं वेल डन विजे मैं उमीद भी नहीं कर सकता था कि इतर की खुश्बूव में तर बतर रहने वाला आदमी इतना बड़ा जाबास भी हो सकता है थैंक यू वेरी माच शुक्रिया किस बात का करनल साहब मैंने जो कुछ भी किया अपना फर्द समझगर किया करनल साहब मैं तो समझ भी नहीं आता कि मैं दोनों नौजवानों का शुक्रिया कैसे अदा करूं पंडिजी किसी बात की चिंता नहीं जब तक इस देश में गुरोज जैसे सरफरोश हैं हम जमीन तो जमीन आस्मान पे भी जैहिन लिख देंगे जैहिन, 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 जैहिन देखो वलीशा अपने भाई अलीशा को बचा लो कैसे बाया अपने हत्यार डाल कर नाई गुरोश नाई हमारे आथो में अतियार तब तक रहेगा जब तक कश्मीर इंडूसतान से अलग नहीं तहाँ अच्छा एक बात वालीशा क्या पांच हजार साल पहले कश्मीर कहा था हिंदुस्तान में करेक्ट कश्मीर में जब एक हजार साल बुद्मत था तब कश्मीर कहा था तब भी हिंदुस्तान में था करेक्ट जब मोगनों ने हिंदुस्तान पर कभजा किया मेरा मतब अकबर जह वे तु अमारे ज़स्मों को नहीं समझेगा देखो वलीजा अगर हम अपने मुल्क पर अपना हक समझते हैं तो हमारे मुल्क पर हम पर हक है, फर्ज है और फर्ज अदा करने में अगर मुसल्मान सबसे आगे नहीं तो किसी से पीचे भी नहीं गुल्रोश मुझे तो लगता है तू इंदुस्तानी फौच का पिठ्धू है पिठ्धू अवल तुम्हें हूँ नहीं और अगर मैं तुम्हारी बात मान भी लूँ तुम्हें पिठ्धू हूँ अपनी फौच का तुम्हें तुम्हें तुम्हायी तुम्हें तू्से मुल्की फौच का जडा खरीत खुलाव नहीं तेवे मैं अनलोंगे भजन नहीं जो खहे अएस देश का और गाये उस देशका वलीशाँ घुल्रोश ने तेरी क्या छुटी कर दी है में खमोर्शा मकान की छट को देखकर कद बढ़ाए करू मिया खुदाफिस मज़ा आ गया अकूबत सखीरी और सखीरी ये तो गई काम से शुरू अचा सखीरी ना जागी हो ना सोई हो ना हसी हो ना रोई हो उत्बन के बैठी हो किस खयाल में कोई हो सखीरी मेरे नैना हो मेरे नैना नैना हुए बदमा सखीरी मेरे नैना हाँ मेरे नैना नैना हुए बदमा ना जागी हो ना जिन देखे ना राज सखीरी तर नैना हो तर नैना नैना हुए बदमा सखीरी मेरे नैना हाई हाई नैना होई होई नैना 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 हुए बदमा पहले तो ये ऐसे ना थे ये नैन कही अटके ना थे पहले तो ये ऐसे ना थे ये नैन कही अटके ना थे पलके इनको बंद रख दी मेरे यौवन की रक्षा करती फिर इपल ऐसा आया देम का मादर छाया खुल गई आखे आँ ताजन को सामने पाया फिर बाते हुई हाँ फिर धरते हुई हाँ फिर धरते हुई आखाश वैशाबाश सखीरी तेर नेना हो तेरे नेना नेना हुए बदमास सखीरी मेरे नेना हा मेरे नेना नेना हुए बदमास बिन साजन मुझे कुछ ना भाए ओ बिन साजन मुझे कुछ ना भाए नेन पर जब साजन आए बिन साजन के दिन है काले साजन संग हर रात उजाने को साजन मेरा नेन धरम और साजन ही विशवास विशवास सखीरी तर नेना होत तर नेना नेना हुए बदमास सखीरी मेरे नेना ओ मेरे नेना नेना हुए बदमास ना दिन देखे ना रात इनको साजन के दिनाए प्याओनो भी खिर अर ने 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 आ फ़ दो आष तो जनाब की उदासी की पीछे ये परीच चैरा है गुल्रोश ये ठेट ठाक तो है न इनकी शादी हुई नहीं तो पर प्रॉब्लम क्या है अरे इनका पता बताओ बिना बरात के इनकी डोली ले आऊं ये मुमकिन नहीं अजी हर नामुमकिन चीज को मुमकिन करना होता तो नहीं मैं मजबूर होता और नहीं शीतल शीतल तो मोहतरमा का नाम शीतल है आप दुनों के बीच में विलिन को है हमारे खांदान का भूत काल हमारा माजी ओफ ओई घिजी-पिटी बाते दिखो यार पहलियों में मत बात करो साथ सा बताओ प्रॉब्लम क्या है जिस तुम्हें मेरी कजन बताओ आखर बात क्या है यह तब की बात है जब मैं इंजिनरिंग कॉलेज में था छुट्पियों में कॉलेज के दोस्तों के साथ शिमला जाते हुए मेडिकल कॉलेज के सूडेंट्स के साथ एक शॉपिंग आर्केड में मुलाकात हुई जिसमें शीतल भी शामिल थी आहाहा क्या खुश्बू है दो हजार की साड़ी और दस हजार की खुश्बू अब निकल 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 यह तो पुतला नहीं सचमुश की लड़की है ए मिस्टर क्या है जिन्दगी कदमों में है ठुकराइए और क्या खिदमत करूं फर्माईए जरा उपर तो आईए फर्माईए अब मुँ इदर घुमाईए फर्माईए अब थप पढ़खाईए काले से डर गए क्या है तो क्या हुआ दिल वाले हैं वो देखो मेरा नाम बंदिया है और मेरा सिंदिया क्याने कि आप का समगज गौलियर महराजा के सिंदिया खराने से है नि-नि-ो कहार राजा भोज और कहां गंबु तेली वैसे हम सिंदh करे हैं बट्वारे में यहा है मैं यहीं पेदा हुआ लेकिन मेरे पिता जी ने सिंद की याद में मेरा नाम सिंदिया रख दिया वहाँ This is my mathematics Love at first sight बिन्दिया जी दो से दो नैन मिलत हैं तो चार होते हैं दो दील मिलकर एक क्यों होता है What is this mathematics? वह ऐसा है की बिन्दिया जी आप Mrs. है या Mrs. नहीं मिस... मिस... ओ... तें गिव मी वन किष ए कॉन है भै विलन? यो घरकी अमारी माडम पर लाइन मारता है हाााा आसार इस अब ग्याइ्ट मैठमेटिक्स अफ्र लुछ, अफिर आल, इस माथ्टूदें झाट लुछ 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 इसे स्टॉप इट, ऐसे सरफिरी लड़कों के मूह नहीं लगना चाहिए मूह नहीं लगना तो कले लग जाईए शड़ आप, चलनी मैदम ट्रेन का वक्त हो गया है याद रखना छोड़ूगा नहीं विक्रम नाम है मेरा, मंत्री सज्जनलाल का बेटा हूँ मैं समझे आज कलके मंत्रियों की जंत्री जंता जान चुकी है चल फोट चले विक्रम, प्लीज छोड़ूगा नहीं याद रखना सिर्फ तुमारी वज़े से सोड़ रहा हूँ अब मिलन कब होगा फ्रंटियर मेल तो चली गई मैं कितनी बार कहा चुका हूँ कि पूरे होटल की बुकिंग अंगिनरिंग कालेज वालों ने करवा ली है आप जाए मैं राड़ी को फोंद करके तुमारे होटल का license केंचल हूँ और नहीं नहीं गुट मेंदी लॉल है मन सभकी बुकिंग कैंचल करका आपकी बुकिंग करता हूँ कामरा हुं हम वैसे भी जिस हो टल में बाथरूम के कौकरूज रहते हों हमें उस होटल में नहीं रहना में, हाँ अगर फूरे शेम्ला में तुम लोगं हो रहने की जगा मिलेगी तो वो होगी पलीस टेशन अरे सुनो बच्चो इस जगड़े जगड़े में क्या रखा है क्यों न दोस्ती आरिये में कमरे के साथ साथ हम डीनर शेर करें शुट अप यू ठर्टी एक बार होटल का बंदा बस तो जाए फिर देख लूगा चलिए सर आता हूं बिंदिया जी तिया जी फिर मिलते हैं छोटे से ब्रीक के बाद ऑके बाइं अलो उटल स्नो क्रेस्ट मेंगर स्पीकिंग मेंगर स्लीपिंग ने ने स्पीकिंग हम सी एडी के दफ्तर से बोल रहे हैं हमें खुफिया खबर मिली है कि सब होटलों में बंब रखे गए हैं जी बंब और सब एक साथ फटने वाले हैं जल्दी से होटल खाली कर वालो और बचने की सिर्फ एक ही जगा है कौन सी है वो है पुलिस टेशन पुलिस टेशन समझ गया है समझ गया अब भात-भात की चीखें सुनाई देंगी जल्दी सलाओ बड़े दुख की बात है जिस देश में जांसी की इरानी तोपों से नहीं डरी उस देश की लड़कियां मंके डर से पुलिस टेशन चलिया रही है सर की तो बजली है मेरी बची बटा क्या उदर टेलिफूर मैं इंटरनाशनल टेररिस्ट बोल रहा हूं पॉम ब्लास स्पेशलिस्ट तुम्हारे पुलिस टेशन के बातरूम में बम रखा गया है जो अब फटा और अब फटा इंस्पेक्टर साब क्या हुआ फटने वाला है क्या बम बम भागो जल्दी भागो आप बम फटने वाला है बम तो अल्रेडी फट चुका है बिंदिया जी कहां एक हिरोशिमा में फटा था अब मेरे दिल में फटा है आपको मजाग सूज रहा है सचमच पुलिस्टेशन में बम फटने वाले भागो वो तो आदले का बदला था मतलब मतलब आपको होटल से निकालने के लिए और पुलिस्टेशन में रात बिताने के लिए हां हां वो हमारे हीरो विजय का कमाल था वो देखो हां तुम जी तो रात पुलिस्टेशन में किस ने गुजारी तो यह सब तुम्हारी चाल थी दुश्मनी का मज़ा तो आपने चकी लिया है एक बार यारों की यारी का मज़ा भी चकलो जिन्दगी भर मुस्वादी रहेगा स्वाद स्वाद तो मैं तुम्हें चकाऊंगा यह मत भूलो कि मैं मिनिस्टर का बेटा हूँ चले मैं इस हाल में बाजार से कैसे गुज़र सकती हूँ मैं यही रुपती हूँ प्रीज मेरे कप्रे लेकर आजाओ उसको मैं बाद में देख लूँगा सिंधिया जी तो फिर मुलाकत कब होगी रात के बारा बजे लवर्स पॉइंट पे हम सब चलेंगे और तुम हमारे साथ चलोगी मैं? हाँ लवर्स पॉइंट पे मैडम और सर का ड्रामा देखने शायद लवर्स पॉइंट पे लव हो जाए ए मिस्टर विजे नाम है मेरा जीतना काम है मेरा मुझे से क्या चीतना चाहते हैं आप मैं आपसे आपका दिल जीतूँगा मैडम मेरे दिल ने आपके दिल का X-ray कर लिया है और आपका दिल बिलकुन खाली मकान है जो सिर्फ मेरे लिए बना है माई फुट। हम काठा फैंके और मचली ना फसे। ऐसा हो ही नहीं सकता। मतलब? हमें दाल गलानी आती है। मिस्टर, अवल तो मैं डाल हूँ नहीं। अगर हूँ भी तो वो दाल नहीं जो दूसरे की हंडी में कल जाए। बारा बजे, लवस पॉइंट। रात के वारा, तरी याद نे मारा। मेरी दिन के खड़ि कर बजे, रात के वारा, हर तिरि याद ने मारा। हॉय! बिन्दिया जीी! कहीं सिंधिया जी? आप तो ऐसी तयार होकर आरही है जैसे अमेरिका जा रही है। मुझे अमरिका के साथ साथ आफरीका भी बहुत पसंद है मतलब इस मुखडे से प्यार हो गया है गुरु जी चले आप तो आप वो भी पकड़ी गई कहा पकड़ में आई कौन पकड़ी गई बताओ बताओ जीदाई गई जीदाई जीदाई लो मचा गली में शोर लो मचा गली में शोर पड़ो सन पकड़ी गई जीदाई लो मचा गली में शोर पड़ो सन पकड़ी गई पकड़ी गई पकड़ी गई पकड़ी गई ये खबर है चारों और पड़ो सन पकड़ी गई लो मचा गली में शोर पड़ो सन पकड़ी गई ये खबर है चारों और पड़ो सन पकड़ी गई पड़ो सन पकड़ी गई कर दो कर दो कर दो जब शाम धली नाजुक सिकली बिर्हा में जली मिलने को चली चुपके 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 वो पहुच गई साजन की गली वो आगे बढ़ी वो आगे बढ़ा वो और बढ़ी वो और बढ़ी वो और बढ़ा शनक कया गोदी का चुड़ा बढ़ गई थड़कन खुल गया जूड़ा अभी बंधी न प्रेम के टोर पड़ो सन पकड़ी गई नो मचा गली में शोर पड़ो सन पकड़ी गई पड़ो सन पकड़ी गई कर्णे कर्णे में भाओ। कर्णे में अक्राव बढ़ी अक्ड़्वार झाली वो और बंधी वो और बंधी शोर पक्राव चुश्यक्रतिए शुरू हुआ जब प्रेम ड्रामा अंग अंग में हुआ हंगामा सांस सांस से जब टकराई तन कर ली उसने अंगडाई ये रहन सकी वो रहन सका कुछ कहन सकी लिपट गई वो इसी बहाने लगी साधन का प्यार चुराने चोडों को पड़ गए मूर पड़ो सन पकड़ी गई जो मचागरी में शोर पड़ो सन पकड़ी गई ये खबर है चारों को पड़ो सन पकड़ी गई ये खबर है चारों को पड़ो सन पकड़ी ये सावन मैं अरियाली हूँ ये पगिया है मैं माली हूँ ये फूल है और मैं काली हूँ मैं इश्कित अगर तसहरा हूँ तो हुसन की ये दिवाली है तुम भी किसी से दिल को लगा लो और बाओं में बाहे डालो फिर कभी न करोगे शोर परो सन पकड़ी गई तुम कितनी करो अपील या तो दलील करो अकील तुम लाख निकालो चोर लगा लो जोर लगा लो जोर हम फिर भी करेंगे शोर परो सन पकड़ी गई पकड़ी गई, पकड़ी गई, पकड़ी गई, ये खबर है चारों और परोसन पकड़ी गई यो मचा गली में शोर परोसन पकड़ी गई परोसन पकड़ी गई, परोसन पकड़ी गई, परोसन पकड़ी गई शीतल जी, होटल के बैर ने मुझे आपका ख़त दिया कि आपने मुझे यहाँ बुलाया है यू तो धड़कने को दिल रोज धड़कता है लेकिन जैसे कल से धड़क रहा है उससे पता लगा कि महबत की धड़कन क्या होती है आपने चौद्वी के चांद से चेहरे को छुपा क्यों रखा है ज़रा चेहरा तो घुमाईए तुम? आँ, मैं, तुम्हें चिठी मैंने शीतल के कहने पर भेजी थी अब है बिना हैंडल के बैट जूट की बोलता है जूट नहीं सच बोलता हूँ मैं और सच ये है कि मेरी शीतल ने मुझसे ये भी कहा कि रात के गाने के छेड़चाड में जिस विजे ने मेरे बदन को छुआ उसकी हड़ियां चूर चूर करतो शीतल ऐसा नहीं कह सकती शीतल ने ऐसा ही कहा है लड़कियों के नाम का सहरा लेने वाला नामर्द होता है नामर्द मार इसे दोर्दो इसकी हड़ियां इनी हातों से तुने मेरी शीतल को छुआ देख यही है वो हात जिनोंने शीतल को छुआ था हराम कोड़ो मैंने तुम्हें पैसे मार खाने कले नहीं मार निकले दिये है खिल इंद ए राम रुक जाओ रुक जाओ यह मारा मारी बंद करो प्लीज यह मारा मारी तब बंद होगी जब तुम्हारा यह खरीदा हुआ कातिल मरेगा मेरा खरीदा हुआ यह जूट है जूट है तो मैडम शीतल पूछो इसे! यह जूट है विजे! इस होटल के बॉये मुझे सब कुछ बता दिया है तुने ऐसे कहा यह सर मैंने सब्पूर बता दिया तुमने इसे पांचा और पे दिये और उन कातिलों को पाँच हजार क्योंकि मैं विजे से प्यार करने लगी हूँ शीतल बखवास मत करो मैं मिनिस्टर का बेटा हूँ मिनिस्टर? जाले मिनिस्टर के जालिम बेते? शीता भी मैंने कहा था न, आप छहां- जहां- जाओगे हमें वहां- वहां लपड जाते है वह बिजली के डर से या इलाही ये घटा दोरोस्त तो बरसे मैंने कहा था न, हम जिन्दगी में पहली बार काटा फेंके और मचली ना फसे, ऐसा नहीं हो सकता हमें दाल गलानी आती है मिस्टर, अबल तो मैं दाल हूँ नहीं, अगर हूँ भी तो वो दाल नहीं, जो दूसरे की हांडी में कल जाए वा, क्या बात है वैसे, अज जो कुछ भी हो, उसके लिए माफी मांगती हूँ मैडम, माफी भी कोई मांगने की चीज है अरे, अगर कुछ मांगना ही है, तो अपने इस मांग के लिए मांगिए अगर सिंदूर नहीं, तो इसे विजय अपने खून से भर देगा बहुत गुस्ताख है आप सुनिये जी आपने मुझे गुस्ताख कहा जी हाँ, बहुत गुस्ताख है आप गुस्ताख कहके मुझको आप गुस्ताख ही कर गए थोड़ी हमसी हुई, थोड़ी आप कर गए मतलब पडोसन पकड़ी गई पड़ोसन तो पड़ोसन पड़ोसी भी पकड़ा गया अजी सुनिये फिर मुलाकात कब होगी देखा जाएगा देखा क्या जाएगा अभी तो मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो रहा है तूमने भीगी कुई जुलकों से जो जटका पानी जुमके आई खटा तूटके बरसा पानी पानी, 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 पानी चुम झाल करता है कर दो जिलिवोत। का प्रामी ऑफनी ऑफनी ऑनी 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 paran neem पानी, ओ पानी, ओ पानी, ओ पानी, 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 अंग भांग में यो मंग हो, तेरा मेरा संग हो, तो प्यास्ती खतम हो कहानी ओ जानी, होटों के पयामने, तु जो बाही धामने, तो सच जाए सचना की रानी पनी, ओ पनी, ओ पनी, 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 पनी हो औंग अंग में यू मंग हो तेरा मेरा संग हो तो प्रास की हटम हो कहानी हो जानी एक तो बादल आवारा है उस पे पबन तो बादल आवारा है मैं दोनों के सदके जिसने मेरे दिल की जानी आई जट पत है बड़ी नट खत है बरखा की रुत मस्तानी कितनी बार घटाएं दे गए मेग दिलासा तन भीगे पर वन ना भीगे अंतर रह जाए प्यासा ओ जानी तन भीग जाने दे मन भीग जाने दे उन दे जरा सी मन मानी पानी ओ पानी, ओ पानी, पानी, पानी लेहरों जितनी उमर हमारी जल पर लिखी कहानी लेहरों जितनी उमर हमारी जल पर लिखी कहानी पल दो पल जी भर के जीने पल की किसने जानी एक दूझे में भूल जाने हो एक दूझे में खुल जाने से कि जज को हो हेरानी पानी जी जी जानी जी मेरा समान उपर कमरे में भेज़ो ज़ाए जी जी पिता जी मां आप सब को बिज़े का प्रणाम अरे तिनों को प्रणाम किया ना किसीने कलेजे से लगाया और नहीं आशिरवाद दिया ताता जी पुच-पुच पिता पुच-पुच अरे आप तिनों ने पुच-पुच के क्या रड लगा रखी है अरे ये पुच-पुच तेरी ही सुलगाई हुए फुल seperti है जिसने हम तिनों को चक्कर में डाल रहा है आप पुच-पुच अगर तु दादाजी का सच्चा दोस्त है तो मुझे बता दे कर ये पुछ-बुछ है क्या बता दू हाहा हा हा तो ये है पुच-पुच आथ वादे पुछ-पुछ यार बड़े पुछ-पुच देखे पिता जी मैं भी आपका एकलौता बेटा हूँ अगर दादा पोते की पक्की दोस्ती है तो बाप बेटे की भी पक्की दोस्ती है इसलिए मुझे बताईए इसने पुछ-पुछ का मतलब क्या बता है इधर काल ला वूदर्फुल पुछ-पुछ वूदर्फुल पुछ-पुछ देखे जी मैं आपके इकलौते बैटे की मा हूँ आपको उसकी कसम मुझे बताईए ना कि पुछ-पुछ का मतलब क्या है तु नहीं पुछ-पुछ तो अच्छा नहीं बताईए ना आचा कान लाओ जाए पुछ-पुछ का मतलब है पप्पी हर राज तु और पुछ-पुछ मा तुम कितनी भोली हो दादा जी सुनिये अगर यह सारी दुनिया पुछ-पुछ का खेल खेले तो नहीं कहीं जंग होगी और नहीं अटम बम फटेगा बस हर तरफ पुछ-पुछ होता रहेगा अरे पुछ-पुछ के चेंपियन पहले यह तो बता हमारी होने वाली बहु का नाम क्या है शीतल शीतल और जात दादा जी वहाँ पुछ-पुछ से फुरसत ही कहा मिली जो जात-पात पता करता सही जा रहे हो पोते यह जात-पात से करना ही क्या है यह जात-पात के जगड़े तो हमारे देश को गली-कूचों में बाट रहे हैं यू आर एपसिलूटली राइट दादा जी पर बेटी इतना तडपा क्यों रहा है और बता ना शीतल की बारे में उसकी माँ है उसके दादा है जिन्होंने पंडित से पूच कर कल शाम चार बजे मंगनी का मोरत भी निकाल लिया है अड़े वाह एकदम फोजी एक्शन हाँ दादा जी उसके दादा भी रेटाइट फोजी है विजे बेटा वो तुमारे घरवाले नहीं आये नमस्ते करना साथ मैं हूँ विजे का पिता करन नाइस मीटिंग यू और यह मेरी धर्म पत्नी और मिला विजे की माँ नमस्ते यह शीतल मेरी पोची नमस्ते यह शीतल की माँ दादा जी इनसे तो आप मिल लिये अब बादब बामुलाइजा होशियार खबरदार आ रहे हैं विजे के दादा महाबली करनल महंदास रिटायर्ड करनल महंदास झादाम करके लिए यह शीतल यह शीतल करने शीतल करने विए कि जादा खामोशी अच्छी नहीं होती कि अंचंद गुस्सा थूख दे और आख मेरे गले लग जा यो दार कि देरी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में कदम रहने कि यह आप क्या कर रहे यह मेरे दादा है टादा ग्रेट कि अरे यह तो जाएचंद से भी बड़ा गदार है इसने भारत मां की कोग में छुड़ा हो पाई यह सब जूट है बक्वास है मोहनदास भूल गया सा निकत्तर की जंक का वो दिन करनल मोहनदास हमारी इंटेलीजेंस रिपोर्ट के मुतादिक दुश्मन की फौज पहाड़ी के दाई तरफ से मूग कर रही है करनल ग्यानचन तुमने इंटेलीजेंस की रिपोर्ट को अच्छी तरह से वेरिफाई कर लिया है न हाँ वेरिफाई भी कर लिया है और कॉंटर प्लैन भी बना लिया है क्या है तुम्हारा काउंटर प्लैन जब दुश्मन की फौज दैनी तरफ से मूग करेंगी उस वक्त हमारे सिपाई दोनों तरफ से उनके उपर अटेक कर देंगे वेरी गुड प्लैन एक टुकड़ी की कमांड में कुछ संभालूंगा और दूसरी कि मेजर धरमराज तुम येस सर क्यांचंद एक बात कहूं धरमराज तुम्हारा एक लौता बेटा है अभी अभी उसके हां लड़की बैदा हुई है उसकी जान क्यों जोकर में डाल रहे हूं सर ड्यूटी बिफॉर सेल्फ I am proud of you major come on let's go go ahead good luck thank you पैंथर टू बुल्फ पैंथर टू बुल्फ यू रीड मी अलताफ अलताफ सरा ध्यान से सुनो हिंदुस्तानी फोजों को तुम्हारी प्लैन का पता चल चुका है अब दाई तरफ की बजाए पहाडी के दोनों तरफ से हिंदुस्तानी फोजों पर अटैक करना हूं ठर्म करनल अब तुम हमारे कैदी हो चलो करनल मोहंदास गिल लो अपने पैसे अलताफ मेरे पास वक्त बहुत कम है तुमने गिल लिये है ना मेरी सैटिसफेक्शन है ऐसी ख़वर देते रहो हिंदुस्तानी फौज के रास बताते रहो माला माल हो जाओगे मैं अपना काम करता रहूंगा तुम अपना काम करते रहो गदार हो गदार हो गदार हो गदार हो गदार हो गदाया महंदास कुछ याद आया गदार बोलता क्यों नहीं पिता जी कहीं सच है मैंने कहा ना बेटा कि ये सरासर जूट है मेरी काम्यावी से जलता है ये इस रिष्टे को तोड़ने की ये साजिश है इसकी मेरे दादा ज अगर तुम्हें सबूत चाहिए तो 1972 का आर्मी का रेकॉर्ड देख लो जहां गद्दारी के जुरम में इसका कोर्ड मर्शल हुआ था इसे जलील करके आर्मी से निकाल दिया गया था इसे सदा भी भुगत नी पड़ी दादा जी चले जाओ तुम सब के सब यहां से पूरा खांदान दादा जी जो कुछ भी ओ उसमें विजे का क्या कुसूर है बेटी विजे के दादा रगुकुल के दशरत नहीं है जिनके यहां राम जैसी संतान जनम ले यह तो बबूल का पेड़ है बबूल का पेड़ जहां सिरफ कांटे ही लग सकते हैं गुलाब के फूल नहीं रद्दारों के यहां अगद्दार ही पैड़ा होते हैं मा आप दादाची को समझाओ ना प्लीज समझाओ ना चीतल बेटी तेरी मा मुझे क्या समझाएगी जिसके हाथों की मेंदी अभी फीकी भी नहीं हुई थी कि यह विद्वा हो गई और उसका जिम्मेदार ये विजे का दादा है विजे का दादा सुभाक का लाल जोडा उतरवाकर मुझे विद्वा के ये कपड़े पहनाने वाला यही है बैटी अपनी मां की सूनी मांग देख रही हूँ मेरी मांग का सिंदूर बिठाने वाले, तेरी मांगे सिंदूर भनने आये हैँ यह कभी नहीं हो सकता, यह हरगिज नहीं हो सकता विक्तार हुआ, भिक्तार शीतल, तुम्हें विजय और दादा में से किसी एक को चुन मत होगा दादाजी शीतल, अगर दादा की लाश पर से गुजब कर तुम्हें अपने प्यार तक पहुंचना है तो पैनाओ उंगूठी, तुम्हारी डोली बाग में उठेगी, मेरी अर्थी पहले शीतल, तुरे सुना नहीं, फेक दे यंगूठी, फेक दे विजय बेटे, विजय बेटे हम सब आपके लिए मर चुके है मेरी बात तो सुनो बेटे, मैंने जो कुछ भी किया है, तुम लोगों के लिए किया है क्या किया है आपने हमारे लिए सब कुछ तुमारे लिए ये तो किया है, ताके तुम लोग दौलत मंद कहना सको, बड़ी से बड़ी हस्तियों के साथ मुकाबना करो, कीमती से कीमती कारों में घूमो, आली शान से आली शान बंगलों में रहो यह पर्दे लाल नहीं आपके हाथों मरवाए गए फौजियों के खून से लत्पत बर दिया है पीजे पीजे बेटे तेरे जारी में अंदर से दर्वासा बंद कर लिया है खोलनी रहे है परेट जाजी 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 करन बेटा करन बेटा करन बेटा करन बेटा तुम ताला आपका ठैरा हुआ पानी नहीं बहता हुआ दर्या हो आगे बढ़ो और अपने खांदान पर लगे हुए दद्दारी के कलंग को मिटा दू आशा है इस अभागे बाप की अंतिमिच्छा जरूर पूरी करूगे हाँ पिता जी आपकी अंतिमिच्छा मैं पूरी करूगा मैं और बस गुल्रोश उसके बाद मैंने घर छोड़ दिया और फौज में भरती हो गया ओ मेरे मौला विजे तुमने अपनी जिन्दगी के किताब के जितने पन्ने सुनाए उन में किसी में मिलन की बाहर, किसी में जुदाई की पड़चाई कुछ पन्ने आसों से गीले, कुछ पे खून की छीटे लेकिन माई उस मत हो, तुमारी जिन्दगी किताब के बहुत से पन्ने अभी भी कोरे हैं उन खोरे पन्नों का क्या होगा गुल्रोश भाई? दास्तान? हाँ, सुबह होने को है, थोड़ा आराम कर लो, फिर मेरे साथ स्रीनगर चलो मैं स्रीनगर जाके क्या करूँगा? ये माय उसी छोड़ो विजे, दो दिन में तरो ताजा हो जाओगे और जर ऐसा भी तू सोचो, कि जिसकी याद तुम्हारी नस नस में रची हुई है, उसने भी तुम्हारी तसीद दिल से लगा रखी होगी मेरी तस्फीर जिस कैंप में चाचा रोशनलाल रहते हैं, मैं उस कैंप में वही काम किया जो एक हिंदुस्तानी को करना चाहिए बहुत अच्छा किया बेटे, माते रिस्सत के लेकिन भाईजान, अगर विजय भया ने अलिशा को पकड़ ही लिया था, तो उसे जान से क्यों नहीं मारा इंसानियत का तकाजा है भेन, भटके हुए को मारने से पहले एक बार सुदरने का मौका देना चाहिए वा, भाई हो तो ऐसा, अब मैं कल स्कूल जाकर अपने सारे बच्चों को यही सबक दोगी, क्यों अबू? स्कूल? हाँ बेटा, स्री नगर में तो आए दिन कर्फ्यू हरताल रहती है, तो स्कूल बन रहते हैं इसलिए महले के बच्चों को नूर बेटी रोज सुबह पढ़ाती है अरे वा, बेहन हो तो ऐसी और भाई हो तो विजय भाईया जैसा अबू, अगर विजय भाईया जिसे फौजी हो न, तो सारी तुनिया की फौज एक तरफ हो जाए, फिर भी हिंदुस्तान का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता इतना भरोसा? बेहन को अगर भाई पर भरोसा नहीं होगा, तो फिर किस पर होगा? और वो भी फौजी भाई पर जानते हैं विजय भाईया क्या? राखी वाले दिन, सारे फौजी भाई मुझसे राखी बनवाने आते हैं जैसे, जैसे सारे हिंदुस्ताने फौज की इकलाती बेहन है नूर वा, बेहन हो तो ऐसी अब बेहन बहन बहुत हो गया, अब क्या इस बेहन के लिए कुछ भाई का भी इंतिजाम किया है भाई? मुझे कहीं जाना है, अम यह पकड़ो, मुझे जाना है यह मैं तुम्हारे ले खास मुंबई से लाया हूँ यह कमाल की जूड़ी बिल्कुल हमारी तरह हमारी तरह शादी के बाद, प्यारे प्यारे बच्चे तुम लेट क्यूं आए? अरे कहाना किसी से मिलना था दर्जी के बाद जाना था और तुम्हारे ले कुछ खरीदना भी तुछ था मैं तुमसे नाराज हूँ अरे यह देखोगी तो नाराज़गी खुद बखुद दूर हो जाएगी देखो यह? यह मच्छरदानी मच्छरदानी? अरे नाइटी को मच्छरदानी कहती हूँ तुम? नाइटी? शादी के बाद रात को कुछ पहनोगी के नहीं? भाड में जाए तुम्हारी नाइटी मेरा क्या कुछ भी मत पहनो ठाका कितने बेशरम हो गयो तुम मैं तु चली बबा गुल नाइट सबरकर गुल खान वली शाक कैसे? मेरे दोस्त मेरे साथी गुल्रोश तेरा दुशमन क्योंके वो तेरी गुल नार को तुछ से चीन रहा है और वो फौजी विजाए मेरा दुशमन क्योंके मेरी जिन्दकी की मुंबती रोशनी उस पर अपना दिल लुटा चुकी है हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा वलीशा करेंगे गुल खान करेंगे विजए और कुल रोश की आपस में फूट फूट? हम वो कैसे? ये मत पूज गुल खान वलीशा तमाखी दिमाख में शतरंच खेलता रहता है हिंदुस्तानी फौज की वर्दी पहन कर कारनामा किये हुए यानि हिंदुस्तानी फौज को बदनाम किये हुए एक अरसा कुजर गया अलीव से अला अलीव से अला अलीव से अला खमोश अलिफ से अल्ला नहीं, अलिफ से इश्वर होता है, इश्वर अलिफ से अल्ला भी होता है तो मुसल्मान अल्ला अल्ला से बास नहीं आएगा मेरे फौजी भाई, इसकी रगों में कुरान पाक की आयते बसी हुई हो वो मुसल्मान, मुसल्मान ही रहता है तो सुन्लो ए मुसल्मानो आज के बाद चम्मू और कश्मीर में कोई मुसल्मान नहीं रहेगा पोजी भाई अब ये कैसी बाते कर रहे हैं मैं किसी का भाई नहीं साथियों देखते क्या हो बून डालो इन सबको मैं ठीक कह रहा हूं गुल्रोश हिंदुस्तानी फोजयों ने तुम्हारी भैन को गेर रखा है जूट है ये सथ है अगर यकिन नहीं तुम्हेरे साथ चलो चलो अल्ला बहत अल्ला अल्ला करती है हम तुझे गोली से नहीं नोगीले भाले से मारेंगे इस नोगीले भाले से इस पाजी मुझेशाब्ड़ी सिर्कुरा ए देखो वे भाग रहे है रुख जा हिंदुस्तानी फोजयो मैं केतां रुख जाओ नूर जालना मैने या ना हिंदुस्तानी फोजयों ने किया है देखो यह पॉजन्डे समूत है इस बाद का ऐसा हुआ है नूर इस्टा हुआ है हाँ भया वो इंदस्तानी फोजी कह रहा था जम्मू कश्मीर में कोई मुसल्मान कोई मुसल्मान नहीं बच्ची का हो नूर में नहीं बच्ची होसला गुल्रोष इसमें जरूर किसी कोई साधिश है कोई साधिश वादिश नहीं यह अकिकत है तुम लोग कातिलो वाकई कातिलो नहीं गुल्रोष बगो मत लोग कहते रहे मुझसे की हिंदस्तानी वोज हमारी दुश्मन है कातिल है मैं जूटी समझता नहीं लेकिन आज असलियत सामने आ गई नहीं यह यह लाश है और मेरी बहन नूर कितने मान से कहती थी कि लगता है सारी हिंदस्तानी वोज की मैं एकलोटी बहन हूँ और आज आज उसी फोज ने अपने एकलोटी बहन को मार ढ़ला घुल रॉज बोल अरे बोल फोजी बोल तू क्या बोलेगा बोलने का और करने का वक्त अब मेरा है मेरी बहन की मौत के साथ साथ इन बे गुना बच्चों की मौत का बदला मैं लूँगा मैं भलिशा यह है वो दो हिंदस्तानी फोजी यह है क्या कहता है यह कातिल क्या कहता है बोल वीजे साहब ने करनल साहब के हुकम के मुताबिक हम फोजीयों को बहुत सारा रुपिया दिया को कि गुल्रोश की बेन नूर के साथ-सी को भी खतम कर दिया जा Kendall और हमारे अउज हgem है ready सुन लिया सुन लिया गुल्रोश सुन लिया सुन लिया और Era यह हाथ जो दूा कि को बढ़ते थे अद नित्वार लेंगे शबाश को रो शबाश इंतकाम लेंगे प्रेडिंग के बाद का पहला काम विज़र की माथ उस करनल को हमारे काद में लाके डालना यह करनल हमारी काद में होगा तब ही हमारा बाई अली शाह आजाद हो सकेगा इंशाला पानी, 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 पानी अंग अंग मेरो मंग हा तेरा मेरा संग हो अप्यास की खतन हो कहानी पानी, पान्यास की खतना पानी, पान्यास की खतना पानी, पान्यास Karmini बीच्च की खतना वीयास क cleanup आप चधbling एखरा मेरा हो जो जाओंगा, आओ नहीं नहीं हमारा मिल नहीं हो सकता वीजय अरे मैडम, आप सब यहाँ? हाँ, यहाँ से लेकर श्री नगर के आसपास बहुत बार आई हुई है हम डॉक्टरों की टीम लेकर आये हैं ताकि बार से पिडित लोगों की मदद कर सके और कोई बिमारी न फैले अच्छा मैडम, लेकिन आप लोग ठेले का है यह हमारे टेंट्स में शीतल, मैं फिर कहती हूँ वापस जाने का फैसला बदल दो मुझे जाने दीजी मैडम जाओगी तिल यहाँ छोड़कर अपने हट्टियों के धाची को लेकर कहा जाओगी आप तो मेरी मजबूरिया जानती है मजबूरियों से भागना मजबूरियों का हल तो नहीं है समझ मैं नहीं आता मैं क्या करो जीओ तो कैसे जीओ, मरो तो कैसे मरो पगली, अरे पगली वो बड़े किसमत वाले होते हैं जिनने जिन्दगी में सच्चा प्यार मिले और तुझे जो प्यार करता है वो वहाँ है क्यों शितल देख लिया न विजय को खामोश अकेला बिलकुल तनहा शितल जब कोई नहीं होता तो तनहाया होती है जब कोई नहीं बोलता तो तनहाया बोलती है और जब तनहाया बोलती है तक परचाया भी कहां कहां बुठती है अगर तुम्हे मेरी बात पर विश्वास नहीं है तो अपने दिल से पूछो अपने आत्मा से पूछो शितल नचुे एचो, कहा? प्चै, प्याट आज की रात, आज की रात, आज की रात बाहों में सो जाईए, सो जाईए क्या पता ये मिलन कल दोबारा न हो, अर दोबारा भी हो, तो भरोसा नहीं, मन हमारा भी हो, मन तुमारा भी हो आज की रात, आज की रात, आज की रात, आज की रात बाहों में सो जाईए, सो जाईए क्या पता ये मिलन कल दोबारा न हो, अर दोबारा भी हो, तो भरोसा नहीं मन हमारा भी हो, मन तुमारा भी हो आज की रात, आज की रात, आज की रात मुझानी है उस पढ़ने से सारा बदन गिला हो गया ऐसा लगता है जैसे बर्खा बरसी हो बर्खा बरसी नहीं तन ये गिला हुआ कैसे महनी बिना हाथ पीला हुआ यू तो छाने को छाई है काले घटा बर्गगन किस तरह इतना नीला हुआ बर्गगन किस तरह इतना नीला हुआ आज की रात, आज की रात मुझे में समोजाईये, समोजाईये क्या पता कल न दी हो किनारा न हो और किनारा भी हो तो भरोसा नहीं मन हमारा भी हो आज की रात, आज की रात आज की रात, आज की रात दूर इसे दूर इसे आई है, आज की रात जाकरी है कई रातों के बार दिन से दूर इसे आई है, आई है बल रोच मियान इदर की खुश्बू से यह पता चल चुका था कि तुम यहाँ हो अरे, आज पहली बार तुमारे हाथों में बंदूग देख रहा हूं यह किसलिए कहां जा रही है मैडम शीतल, सारा श्रीनगर बाहर के पानी से घीरा हुआ है हम लोग वह हेलिकॉप्टर लेके जा रहे हैं नहीं तुम नहीं मैं तुम्हारे लिए यहाँ काम छोड़े जा रही हूं आसपास के गाओं के अलावा किसी और को भी तुम्हारी जरूरत है अब मैं चलूँ अब मैं चलूँ सेंट तु यू पाई-पाई कमान सिस्ट्रस मैडम का भी जवाब नहीं जी तो अब अब क्या ठोकरे खाकर मुस्कुराना आ गया आ गया मेरा जमाना आ गया ऐ जमी पाउं के तले से निकल आसमा सर पे उठाना आ गया अब अलो ओ नो मैं अभी आया क्या हुआ करणल साब को आतंगवादी ले गए तुम टेंट में जाओ मैं चला बाबू राश्नी में जल्दी में हूँ वलीशा के आदमी करणल साब को उठा के ले गया यह तो मैं जानता हूँ तुम्हे किसने बताया उनका एक आदमी आता नशे में धंकी देने और आज उगलकर चला गया करणल साब इसवर कहा है वलीशा का वो ठिकाना मैं जानती हूँ तो चलो उस तरफ अरे धर हमको एक मच्चर मारने को नहीं मिल रहा है उधर नीचे वलीशा करणल का खाल खीच रहा है हाँ सुनो प्राश्णी तुम मिलिटरी हेटकोर जाके सबको ख़वर कर दो तब तक मैं देखता हूँ मैं जीप में गई और आई जैहिन जैहिन बता कहा है मेरा बाई बता वो वही है जहां उसे होना चाहिए जैहिन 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 ओई बशीरा ओई वलीशा जरा इसे विजली का करण तो लगाना जैहिन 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 अपने आद्मियों से कहो के अपने हत्यार फेंगने ठेक तो बंदू के हत्यार हत्यार तो तुम फैगोगे फौजी आहाहा शाबाज गुल्रोश फौजी तुम वो सापो जिसने भाई बन कर एक बहन को डस लिया ये जूट है तुमने मेरी बहन का गतल किया है वे जई कुल्रोश मुझे तुम्हारी दोस्ती का नाम अपनी जबान पर विजए ना ले वगर तरी दोस्ती का दस्तूर यही है कि कुछ नुपए देकर मेरी बहन को मरवाते तो आप मेरी दुश्मनी का दस्तूर देख जो तुमने मुझे लगाई है वो जूटी है सच तो यह है कि करनल साथ को तुम उठा के लाए हो जिसकी सजा अब तुम्हें मैं दूँगा रुक जाओए इन दोनों के बीच कोई नहीं आएगा पलिष्या बार इंदुस्तानी बोची है बागो यहासे बागो! साथ पीचे के लास्टे से बागो, जल्दी ओए! Well done, my hero. Well done. Thank you, sir. 40! Mr. Babu! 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 Come on, my hero! जल्दी चलो! नहीं! क्या हो अब बाबु को? रोश्णी, घबराने की जरूरत रहीं, सब ठीट हो जाएगा. बाबु! चल्दी चलो! कुछ समझ में नहीं आता, करे तो क्या करे? तुफान की वज़े से हेलिकॉप्टर उदंपुर से आ नहीं सकता और हम लोग मिल्ट्री हॉस्पिटल जा नहीं सकते रास्ते में लेंग स्लाइड है, पूरे रास्ते बंद है और इधर विज़े के जिस्म से खून बेता हचा बह रहा है और पल्स रेट भी कम होता जा रहा है करे तो क्या करे? आप चिंता मत कीजी मतलब? आपरेशन करके कोड़ी मह निकालूंगी कैसे आप चोकुष भी वा उसके लिए माफी मांगती हूँ अरे मैडम, माफी भी कोई मांगने की चीज है मांग नहीं है तो कुछ अपनी इस मांग के लिए मांगे अगर सिंदूर नहीं तो ये विज़े इसे अपने खून से भर देगा सिस्टर, टॉच चलाओ ये रोश्टी काफी नहीं है रोश्टी मैं करुंगे चल्दी रोश्टी काम हो गई? रोश्टी मैं अभी करते हूँ रोश्टी प्राप्टिक अब खत्रे की कोई बात नहीं है शुकर है भगवान का रोशनी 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 सिस्टा टॉच पीस रोशनी यह क्या किया तुम्हें? बाबु मेरे भगवान है मतलब? अगर बाबु मुझे आतंकवादय से नहीं बचा देना तो वा आतंकवादी मुझे इस देश से दूसरे देश ले जाते बाबु ने तुम्हें बचाया और तुमने बाबु की जान बचाई यह तुम्हारा अहसान है मुझ पर जी एक डॉक्टर पर आप बहुत अच्छी है डॉक्टर जी लेकिन तुमसे अच्छी नहीं बाबु की जान बचाने में तुम मुझसे बड़ी डॉक्टर हो रॉष्णी में किन-किन चीजों के लिए तुझे इनाम दूँ इनाम में क्या दोगे जान भी मांगेगी तो दे दूँगा हरी ओम हरी ओम बाबु में जान तो नहीं मांगूँगी मगर कुछ मांगूँगी जरूर दोगे जरूर तो दोवचन दिया वचन कसम से कसम से बोल सिया पती राम चंडर की जय अरे वाँ आज तो मुपे काफी रॉनक है उनके आने से जो आ जाती है मुपे रॉनक वो समझते हैं बिमार का हाल अच्छा है चनाप असलियत यह है कि आज आज आप बिलकुल ठीक है तो यह लीजिए आपका इनाम यह क्या है यह है मोबाइल फोन यहां पर हम चौबिस घंटे तो एक साथ रह नहीं सकते मगर जब मन करें फोन पर बात कर सकते हैं गुड आडिया थैंक यू डॉक्तर साहिबा थैंक यू बोलने का मौका हमें में दीजिए वो कैसे? अंग अंग में उमंग हो तेरा मेरा संग हो तो प्यास की खतम हो कहानी मिस्टर सिंद्या मैं सच कह रही हूँ करनल साब ने मुझे बताया कि विजय ने फोज में वो काम किये है कि खांदान पर लगे हुए अगदारी के सारे दाग धुल गये हैं अरे आफ्टर आल विजय इस माई स्टूडेंट सिंद्या जी अब देखना शीतल के दादा, शीतल की शादी कितनी शान से विजय के साथ करते हैं अरे विजय और शीतल की शादी दादा क्या दादा का दादा भी करेगा हलो हलो पता है कल बसन पंचमी है रोश्णी ने मुझे कमाल के कपड़े दिये हैं वेरी गुड पेरी गुट क्या मुझे इन कपड़ों में देखोगे तो छुटी हो जाएगी तुम्हारी लेकिन मैंने तो तुम्हे कभी कपड़ों में देखा ही नहीं क्या मेरा मतलब है कि मैं तो हमेशा ही तुम्हारी आखों में डूबा रहता हूँ तो कल आँखों से बाहा निकल कर मुझे इन कपड़ों में देखना तो फिर जल्दी से आजाओ, ज़रा पुछ-पुछ हो जाए तो पुछ-पुछ के अलावा कुछ सूचता भी है मालू में मेरी सारे लिप्स्टी की खत्म हो गई है अरे लिप्स्टी की खत्म होई है ना, लिप्स तो है निशान तो छुपाने पड़ते हैं अच्छा छोड़ो, नए कपड़े पहन कर आओ, तो देखूंगा मैं नए कपड़े पहन कर रोश्णी के साथ कल सुपर मन देचाऊंगी जै श्री राम यह लो दीबी यह क्या है? सिंदूर सिंदूर? कल मांग बर्वान यह ना मैं तो भूली गई थी बाबू, सिंदूर कहां से लाएंगे? कनया, कल हम बाबू और पापा दोनों को प्राइज देंगे प्राइज नहीं, सर्प्राइज हाँ हाँ, सर्प्राइज सर्प्राइज, सर्प्राइज, क्या बाते हो रही है? पापा, कल बसंद बंचमी है न? हम दोनों सोच रहे थे कैसे मनाएं हाँ हे प्रभू, बसंद को नसर मत लगाना पापा, आप यूहीं चिंदा करते हो कल देखना धर्ती और आकाश मेरी ताल से ताल मिलाएंगे क्या हाँ मेरी ताल मिलाएं ताल मिलाएंगे जो-जो जोक्त depend voi है औरहे जो-जो जो-जो मैं जो-जो मैं क्या हूँ मैं खामखा तो क्या है तो खामखा इश्क बडे है कामखा वाकि सब कुछ बाकी सब कुछ खामखा, इश्क बड़े है खामखा मैं क्या हूँ मैं, तू क्या है तू मैं क्या हूँ मैं खामखा, तू क्या है तू खामखा इश्क बड़े है खामखा इश्क बड़े है खामखा बाकी सब कुछ बाकी सब कुछ खाम खा, इश्क बड़ी है काम का मैं क्या हूँ मैं खाम खा, तू क्या है तू खाम खा इश्क बड़ी है काम का, बाकी सब कुछ खाम खा कोई इश्क तो दिल से करता है पर दुनिया से वो डरता है कोई इश्क तो दिल से करता है पर दुनिया से वो डरता है कोई इश्क में मरकर जीता है कोई जीते जी यूही मरता है इश्क में जो मर न सके उसका जीना हामखा इश्क बड़े है खामखा इश्क बड़े है खामखा बाकी सब कुछ है बाकी सब कुछ हामखा इश्क बड़े है खामखा मैं क्या हूँ मैं तू क्या है तो मैं क्या हूँ मैं खामखा तू क्या है तू खामखा, इश्क बरे है खामखा, बाकि सब कुछ खामखा मित किसी को बनाओ यारो, कीत मिलन के गाओ यारो मित किसी को बनाओ यारो, कीत मिलन के गाओ यारो जब तक सांस आए जाए प्रेम की भून बचाओ यारो इस भून को जो गाना सके उसका गाना हामखा इश्क बरे है खामखा, बाकि सब कुछ खामखा इश्क बरे है खामखा, मैं क्या हूँ मैं तू क्या है तू मैं क्या हूँ मैं खामखा, तू क्या है तू खामखा इश्क बरे है खामखा, बाकि सब कुछ खामखा करदल साथ, रोशिन नहीं जानती, बीजे और शीतल पुराने प्रेमी है, रोश्टू करो के प्लीज, I see रिष्टों का ये खेल है सारा, वेर है कोई तो कोई हमारा, कोई है कि पति कोई है पाती, भूंदे कोई जीवन साती हाँ रिष्टों का ये खेल है सारा गैर है कोई तो कोई हमारा कोई अपनों में, कोई सपनों में कोई तो मन में, कोई दर्बन में कोई तो रखे सचा रिष्टा, कोई रखे मतलब से रिष्टा रिष्टों का ये खेल है नारा फेर है कोई तो कोई हमारा मतलब से जो रखे रिष्टा, उसका रिष्टा हाम उता खिश्क बड़े है काम उता खिश्क बड़े है काम उता, वाकी सब कुछ बादी सब कुछ खाम खा, इश्क बड़ी है काम का मैं क्या हूँ मैं, तू क्या है तू मैं क्या हूँ मैं खाम खा, तू क्या है तू खाम का इश्क बड़ी है काम का रशनी यह खोन कैसा बस यूही हाथ में सिंदूर की डिबिया थी चुप गई खून निकल आया सिंदूर की डिबिया देखो बाबू मेरे खून में सिंदूर गंदा नहीं किया लेकिन पगली है सिंदूर है किसलिए चानते हो सिंदूर मांग में भरने के लिए होता है तो लो बर्दो मांग क्या मतलब सोच क जब जब जो भी मांगूंगी दोगे अब वक्त आ गया है बादा निभाने का लो चुटकी भर संदूर और भर दो मांग रोशनी बस बाबू दीदी देखो तो बाबू कैसे खामोश खड़े है रोशनी तुम्ही मालूँ है तुम क्या क्या रही हो हाँ मैं जानती हूं मैं क्या कह रही हूं मैं यही कह रही हूं कि लो चुटकी बर संदूर और और भर दोशीत अलीदी की मांग अरे वा रोशनी शाबाश बेटी शाबाश जीती रहो जिस रोशनी ने किसी के जिन्दगी में अंधेरा नहीं किया वो इनके जिन्दगी में अंधेरा कैसे करेगी बाबा वा प्रबू वा पल ही पल में तुने मेरी सिनी को इतना सयाना बना दिया जीती रहो बिखी जीती रहो बस बाबू अब अब सयानी की बात मानो और भर दो शीतलवलीदी की मांग लेकिन रोश्नी तुम बाबू तुम्हें मेरी ना सही शीतल देखी कसम अच्छा बाबा तुम जीती और हम हारे और हारे भी तो ऐसे हारे के हार के भी जीत गए रुक जाओ शीतल मांग में सिंदूर भरने के साथ साथ अगनी के फेरे भी लेने पड़ते हैं दादाची हाँ हवन कुन तो मैं बन नहीं सकता लेकिन यहां कोई न कोई मेरी लाश को आग के हवाले कर देगा रप्ते उठेंगी फिर विजे के साथ मेरी चिता के फेरे ले लेना दादाची तुम्हारा दादा विजे से तुम्हारा रिष्टा तोड़ चुका है मकर दादाची हालाद बदल गए हैं हाँ हालाद बदल गए हैं और बदले भी तो ऐसे बदले के आज तुम्हारी मा हस्पताल में आकरी साथ ले रही है क्या हुआ माको? किस औरत के सुहाद को भरी जवानी में ही धोके से मार दिया गया हो अगर वो बिमार ना भी हो फिर भी वो बिमार होती है बहुत बिमार होती है ताताशी प्लीज बताया माको क्या हुआ किस जबान से अपनी मा का नाम ले रही हो? उस जबान से, जिस जबान से तुमने मां को ये वचन दिया था के विजे के साथ अब तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं है अज सुनो, तुमने मेरे विश्वास को धोका दिया है मेरे विश्वास को मुझे जाना होगा शीतल दीदी, चेहरे पर सिंदूर कितना अच्छा लग रहा है अगर यही सिंदूर मांग में होता, तो क्या बात थी तुम्हें नहीं वालूम रोश्णी, कि मेरे मच्बूरियों के पाताल के कोई सीमा नहीं और उस पाताल में तुम बाबू को डुबो देना चाहती हो मैं हार गई, रोश्णी मेरी हिम्मत हार गई मेरी मुहबत मेरी मुहबत हार गई मैं जा रही हो जाना चाहती हो तुम बाबू से पूछो विजए तुम्हारी मा बिमार है जाना तुम्हारा फर्स है जिके तुम क्या करोगे में मैं भर सकता हूँ तेरी याद में हसरत भरी आहे बहर आहों की गर्मी से क्या पतथर पिगलते है मैंने रोता हो दिल साक्शी है विजए मैं पत्थर नहीं पत्थर तुम नहीं हो शीतल पत्थरों के शेहर के मालिक तुम्हारे पत्थर दिल दादा है वो पत्थर जोग कभी नहीं पिगलते तुम्हें जाना है शीतल तुम्हें जाना है जाओ शीतल यह जम्मू एयरपोर्ट का रास्ता नहीं है तुमको हमें सिरीनगर के तरफ ले जा रहे हो पॉट इस मैफमेटिक्स चुप जाब बैठे रहो कोई भी अपनी जगे से नहीं इलेगा तुम लोग बचोगे नहीं यह जान लो कि मैं मिनिस्टर सच्चनलाल का बेटा हूँ इसलिए तो तुम्हें कैदी बनाया जा रहा है गाणी रोगो है बुट्थे दादा जी चिलाओ मत बनने सब मने जाओगे तुम आतंक वादिस के लावा कर भी क्या सकते हो हमें जो करना है हम जानते हैं समझें खुशाम दीद खुशाम दीद वाग लोश वाद तुने तो कमाल कर दिया बाया अब जाके हुकूमत का गरतन अमरा पाउं के नीचे आया है अब मिनिस्टर का बेटा अमारा कायद से तब ही जूटेगा जब अमारा भाई हुकूमत का कायद से अजाद होएगा अच्छा भाई चलता हूँ उ कहा हुए वलीशा आज मेंदी की रिसम है और कल मेरी शादी है मालूम है मालूम है बाया मुबारक बहुत बहुत मुबारक जा खुदा अबिस अल्ला हाफिस फुल खान सबसे पहले तो इन पैदियों को बारा मुला के अट्डे पर पहुचा दो क्योंकि इस अट्डे से गुल्रोश वाकिफ है लेकिन बारा मुला के अट्डे से नहीं भलीशा यह क्या यह साला गुल्रोश मेरी मेरी गुलनार से शादी करेगा और मैं मैं सिरु उसका मुझ देखते रहे जाऊ हूँ इस दिन के लिए तेरी मामा ने बात मनते माग भी थी क्या बात है मामा जी मैंठी तेरे भरी मामा के यह सस्ती से चांदी की चूड़िया तेरे हीरे मोती सशची बाहों में धाक्सी लगेंगी नहीं मामा जी इन हीरे मोतियों में अपा की धौलत है और इन में संस्कारों की गंगा गंगा? यह क्या मामा जी? कुछ नहीं बेटी, कुछ नहीं गंगा कर नाम सुना तो ऐसे लगए सारे दुख दूर हो गए अरे मैं तो बूली गया अरे वो तेरे गुल्रोश के हां भी तो जाके उस रामरम कहा हूँ? अच्छा बेटी, मैं चलता हूँ अरे ओ दीदी, अब रोना दोना छोड़ो ना अच्छा चल, आज रक्षा बंधन का दिन है ना, आ मैं तुझे राखी बांदो मैं जानता था दीदी, तुम राखी का तेवार कभी नहीं बूल सकती मैं कैसे बूल सकती हूँ? गुलनार दीदी, रोश्णी दीदी ने राखी बेजिये, कह रही थी के गुलनार दीदी से बंधवा लेना ला, पहले रोश्णी की राखी बांदेती हूँ? नहीं दीदी, तुम बड़ी हो, पहले तुम अपनी राखी बांदो अच्छा, चल तुझे बांदेती हूँ अल्ला मेरे कनाईया को बहुत लंबी उमर दे जुग जुग जीओ इस राखी की सोगन मैं तुमारी पल-पल रक्षा करूँगा खट, छोड बड़ी-बड़ी बाते चल, लटू खा ले दोग आईेती ही छोड़ी कि जुड आबाँ! इपी आपी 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 भाइजान, तुम्हारी नतकी कुट्राई यहीं होगी भाइजान, आप चान दूर के रिष्टो को नहीं, दिल के रिष्टो को मानता है खुदा से दर गुलखान, गुलखान किसी से नहीं तरता वर और गहाँisia में पर नके टी टी गिलिए bad Nate! झे उनलवे! Nate! Nate! कुलार, अब मेरे होट होंगे और तेरे रुखसार कले में लॉकेट अल्ला का, काम शैतान का अल्ला का लॉकेट उतार लिया, तो कौन सी आफ़त आ जाएगी? हरा अर्मादे! वीबी, कल्रिया कि आहिया? क्यों? मर गई ना मैया औए, एक पसनी के ढाचे हर-Hर महादेव तेरी आन पे बनी हो चाहे जान पे बनी हो तिकता बरी हो चाहे संकत के घरी हो बोले नात तेरी राज रखेंगे बोले नात तेरी राज रखेंगे पंपंबोले, फंपंपोले पंपंपोले, फंपंपोले करे या? तुलार अ, करे या? करे या? दीदी, मैठीक।, दीदी मैठीक॥ दिदी, आज रक्षा बंदन है ना? इस दिन भाई बेन की रक्षा करता है करेया दिदी, रक्षा बंदन करते हुआर जिन्दाबाद करेया हर अर्मादेव हर अर्मादेव नहीं करेया हर अर्मादेव करेया हर कर दो का… बहुतार झ कर नग्साकता है गो गल्रोष हराहे गुल्रोष, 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 कहके देना गुज़र तुम्हारी रगों में मुसल्मान माबब का खौन नहीं दोड़ रहा कहदेना तुो धुरताइकी मेटी नहीं है कहदेना गुल्राब लानत है तुमला यातियार मुझे तो देवा मुझकी हो त्यार खुदा के वास्ते अपने आपको काबू में रखो काबू में रखो होसला रखो गुल्नार होसला रखो गुल्रोश अगर तुम्हारी एक गुल्नार अपने आपको काबू में रख पिले सरा एक इनसान के नाते सोचो एक सच्चे मुसल्मान के नाते सोचो कि अगर इसकी मूँ बोली बेहन गुलनार के ओपर ये बीत रही है तो इसकी मा जाए इसकी सगी बेहन रोश्टी के ओपर क्या बीतेगी फिरा सोचो गुल्रोश मौमा रोशनलाल के ओपर क्या बीतेगी अरे, अरे, भाई रोशलाल पे क्या भीत देगी, अरे महमबर्द अली, जिसका बेटे दुला बना हो, उसका बाप तो खोशी से पादल हो जाता है, देख बीटी, देख, तेरा भाई कैसा लग रहा है, चलिए से इसके मुँपर काजर के ठीका लगा दे, कहीं ही से नसर न को खाई थी, कि जब तक जब बूर कश्वीर की खुशिया वापस नहीं लोडा थी, हम कोभी शेहनाई नहीं बजाएंगे, देख, देख मेरा बेटा, खोड़े पर सवार होकर, तुला बनकर तमाम खुशिया वापस नहीं आया, चल, चल मामबर्द अली, आजम, आजम, आजमान में पागल हो जाएं, बजा शेहनाई, पंडित, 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 करदी ना, अपरे यार सगतारी, यही बजाएंगे ना, शेहनाई, कोई बात नहीं, महमद अली, कोई बात नहीं, आज से पंडित अगेला शेहनाई बजाएगा, ऐसी शेहनाई बजाएगा, कि स कुप कुप पला कस बयात? कुप कुप पला कись बया recent? । झाल झाल प्रुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् या खुदा ये तू ने क्या किया पापा मेरे बाई की शादी है बारत में मुझे छोड़ कर अकेले बाराती बन गया रोशनी बाबू पापा को समझाओ ना की रोशनी को भी बाराती बना ले में में खुब गाऊंगी खुब नाचूंगी खुब रोनक मनाऊंगी रोशनी पापा पापा मुझे भी मुझे भी बाराती बना लो रोशनी पापा रोशनी पापा हुआ हुआ हुआ। काम वर गए सब के सबुद्ट भून दार साव को काम वर गये सब के सबुद्ट टूमिया? मुझसे सच सुनना है तो सुन। कैसा सच। तुम्हारी भेन को किसी और ने नहीं, वली शा ने मारा है। क्या भखवास कर रहे हैं तुम। यह गुल खान और वली शा की साजिश्टी कि अपने हिंदुस्तानी फौज की वर्दी पैन कर तुम्हारी भेन को मारा जाए। तक तुम भागी होकर विजे को मारो। यह जूट है, जूट बोल रहा है तुम। यह सच है। सच है। सच है। कई मेरे हाथों से गोली चल गई होती है। तो विजे का क्या होता। सर, मेरा जो होना वो होकर रहेगा। जिस दिन घर छोड़के फौज से नाता जोड़ा था, मौत को तभी अपना साथी बना लिया था। तुम समझते क्यों नहीं विजे। वलिशा मंत्री साब को धमकी दे चुका है। पांच-पांच जिंदगियों का सवाल है। करनल, सवाल पांच जिंदगियों का नहीं। सवाल मेरे बेटी की जिंदगी का है। अलिशा को उसके भाई वलिशा के हवाले कर दो ताकि मेरा बेटा विक्की मुझे वापिस मिल जाए। वाह। फॉज की आन चली जाए, मगर मंत्री की बेटे की जान न जाए। विजदे। सर, हम फॉजी अपनी जान पर खेल कर देश के दुश्मनों को पकड़ते हैं। ताकि उनने सदा मिल सके। सर, वो भी तो किसी का बेटा होता है। जो आथंक वादियों के गोलियों के निशाना बनता है। जो फॉजी इस रहा पर शहीद होता है, वो भी जो किसी का बेटा होता है, सर। आप इस सौदेवाजी को रोकिए, मैं सब को बजा कर लाँगा। विजदे। सर, क्या ऐसा आज सक हुआ है, कि मैं आपकी कुसोड़ी पर खारा न उत रहा हूँ। हलो, पैचाना मुझे, मैं वलीशा बोल रहा हूँ। वलीशा, वो क्या है कि वो.. हलो, वलीशा, मैं मंत्री सज्जनलाल बोल रहा हूँ। तु मेरे बेटे विक्रम को छोड़ दो। मनिस्तर सज्चनलाल, छोड़ दूँगा। लेकिन पहले मुझे मेरा बाई वापस चाहिए, मेरा बाई। तुम्हे तुम्हारा बाई मिल जाएगा। मेरा बेटा ठीक तो है न, क्या मैं उससे बात कर सकता हूँ। ले बाद कर। बाद कर। हलो पापा? बिटा, तु ठीक तो है न, बिटा? पापा, प्लीज मुझे बचा लिजे पापा. पापा, ये सब बहुत खतर नाक लोगें. पापा मुझे इन ज़ंग्लियों से बचा लिजे, प्लीज. ज़ंगली? मुझे मेरा बाई कल शाम सुरज डूबने से पहले तक पापस चाहिए मनिस्टर मुझे मेरी मुंबत्ती, मेरी रोश्नी भी चाहिए रोश्नी? ये रोश्नी कोई है? एक अनाथ लड़की अनाथ है नए ? अहां ? हाँ तमे रोश्नी भी बिल जाएगी और तुम्हारा भ्याई भी मिल जाएगा कल शाम सूरज टूबने से पहले तक समझा पर ना सलम अलेकूम सलम अलेकूम, मैरा मतलब है नमस्ते एक ने सलम अलेकूम किया और एक ने नमस्ते सौधा हो गया देश बढ़ गया अगर कानून में ये लिखा होता कि हर हिंदुस्तानी जेहन बोलेगा तो ये नौबद ही ना आती और मंत्री तू सौधागरी नहीं तू तो दलाल भी है एक हाथ से देश का सौधा किया और दूसे हाथ से अनात रोश्टी की दलाले की तू दलाल है दलाल तूने मुझे गाली दी एक मंत्री को गाली दी यू सरौफे बिख तू समच आ मंत्री तु यह भूल रहा है फौजी अपनी मां से पहले भारत मां को गाली दिया है तेरे जैसे भारत मां के दलालों ने तेश भक्ति को जलालत के निलाम घर में खड़ा कर दिया है निलामी के लिए करनल इसको गिरतार कर लो यह मंत्री को मार रहा है जो भी भारत मां को गाली देगा मैं उसकी जान ले लूगा चाहे वो यह मंत्री हो या कोई और हो अब क्या होगा अब करनल महंदास के एक्शन करने का वक्त आ गया है कि विजय साब के साथ तो बहुत बुरा हुआ यार यह बात सुनकर हम खुश हुए तुम भी मानते हो ना मानता तो हूँ लेकिन आपकी तारी मैं विजय का दादा हूँ ओ दादा जी मेरे पोते से सारे लोग चलते हैं उन्हें डर लगता है कि यह कहीं मेजर बन जाएगा बनेगा ना जरूर बनेगे सारे तुने मेरे जवान बुड़ापे को और भी जवान कर दिया है मेजर के बाद वो कहते हैं कि यह लेफटिनन करनल बनेगा बनेगा बिल्कुल बनेगे सार है मेरे जवान बुड़ापे को तुमने और भी जवान कर दिया है खुश कीता ही उसके बाद वो कहते हैं कि लेफटिनन करनल से करनल बन जाएगा करनल से ब्रिगेडियर बन जाएगा ब्रिगेडियर के बाद बड़ा ओफिसर बनेगा उससे बड़ा ओफिसर बनेगा और फ पता नहीं सर आप बताएए न क्या करते हैं मैं नमूने के तौर पर तुम्हें बताता हूँ उधारन के तौर जी तुम मुझे अपनी चाबियां दो चाबियां यह लीजिए सर तो मैं तुमसे यह चाबियां लेता इस तरह उसके बाद मैं भटा फट जाकर ताला खोलता इस ताता जी अक्षिन के लिए तेग्यार हो जाओं कैसा रहा नमूना वा क्या नमूना है सर अब इसके बाद पता है मैं क्या करूँगा क्या करेंगे सर मैं इसे एक पिस्तॉल दूँगा और कहूंगा भाग पोते भाग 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 गया खबरदार जरा भी हरकत की तो भून क तो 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 जरूर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे साथ चाहिरन जरूर करेंगे साथ आये कि विजे तुम्हें पता है कि मेरे एक ही ओडर से क्या हो सकता है गोलियों की बरसास हो सकती है मैं चल्ली चल्ली हो सकता हूं लेकिन आप ऐसा करोगे नहीं क्योंकि अलीशा मेरे कभजे में अगर गोलिया चली तो सबसे पहले में अलीशा को मारूगा अगर यह मरा तो इसक सर ये मेरा दावा है और वादा भी मैं सब को छुड़ा कर लाओंगा और अली शा को उनके हवाले भी नहीं करूँगा मेरा विश्वास कीजिए सर मैं अपने आपको खुद आपके हवाले करूँगा फिर चाहे फांसी भी लगवा दें कोई गम नहीं होगा नहीं भोते फांसी तो कबूतों का लगती है धर्ती मा के सपूतों को तो विजे की जैमालाएं पहनाई जाती है चलो चलो बैचो चलो गुल्रोश चलो चलो इनकी रक्षा कदना बगवान दादा जी ये हमारे हर मुश्किल ताले की चावी है मत भूलो पोते इसका पहरेदार मैं हूँ चलो गुल्रोश कहां विजे कहां हर ठिकाने तो धून मारा है वली शाने पतानियों ने का छुपा रखा है कंबख्त मोबाइल फोन पर भी शीतल से कॉन्टाक नहीं हो रहा है खैर कही ना कहीं तो मिलेगी चाहे पाताल की गहराई में क्यों नहों हम शीतल को ढूंड निकालेंगे चलो ये मोबाइल फून खराब है विझन से कन्टेक्ट नहीं हो रहा मैं गॉट अब क्या होगा तद़ाची महान बेवकूफों के बेवकूफीं से फायदा उठाना अच्छी तरह जानती हूँ छोड़ दो मुझे हाथ में आया हुआ हूआ हूआ को कान छोड़ेगा हुजूर भली चाह कितना खुब्सूरत तरा शहुआ बदन है यह चश्म बतूर हमारी फॉर्च तुम्हें नहीं छोड़ेगी तुम्हारा फॉर्च हमारा यह पंगला कुल फार्म बारा मुला से आगे पाकिस्तान बॉर्डर पर है एक कदम भी आगे ले जाएगा तो पाकिस्तान पहुच जाएगा और फिर यहाँ पर आएगा भी कान यहाँ चारो तरफ बारूद और माइंस बिचा हुआ है जो भी आने की कोशिश करेगा उड़ जाएगा समझ गया गुलबदन तुस्तान आए खुस्तान आए आज से पहले हमने तुमको कभी नजर बरके देखा ही नहीं था हम तो इस दोके में था कि रोशनी से ज्यादा खूबसूरत कोई है ही नहीं चला कुलबदन तुम चाहते क्या हो बलिशा हम तुम कुछ आता है तुमको अपना मलिका बनाना चाहता है अपना शरी के हयात वो भी आज हाँ इदर आओ यह देखो यह सुनेरा पुशाग देखता है हाँ यह ताज देखता है यह सब हमारा मलिका के लिए यह उस उस कमखत रोशनी का तक्दीर में नहीं था अब यह सब तुम पहने का तुम फलीशा सुनो अगर दस मिनिट का अंदर यह पुशाग पहन कर तुम नीचे नहीं आया तो खुदा का कसम हम तुम साब को खत्म कर देगा समझे ठीक है मुझे तयार होने का वक्त हो लेकिन सिरफ दस मिनिट अब क्या करें हलो, हलो विजे हलो शीतन, हम विजे बोल रहा हूँ कहां हो तुम लोग विजे, विजे हम यहाँ वलिशा के कैद में हैं मगर कहाँ हम इस बारा मुला के आगे पाकिस्तान बॉर्डर के पास गुलफाम बंगले में हैं बारा मुला से आगे पाकिस्तान बॉर्डर गुलफाम बंगला ने, मैं जानता हूँ ठीक है विजे, ध्यान से बंगले के चारो तरफ बारूद बिचा हुआ है और माइन्स खुदी है तुम उसकी फिकर मत करो हमारे वहाँ पहुचते तक तुम उनका इतना वक बरबाद कर सकती हो करो यह तुम मुझ पर छोड़ दो बज शीदल, हम लोग बारा मुला पहुचे के पहुचे ओके बाई एक रास्ते से तुम जाओ और दूसरे से मैं ठीक बात है लगता है जंडे को इस्तवाल करने की घड़ी आ गई है सुभान अल्लाह अब उदर से अमारा बाई आएगा और इदर से मौलवी साहब अमारा निकाह पढ़ाने नहीं यह नहीं हो सकता शीतल दीदी बाबू की अमानत है क्या सारा जंडा मेरी वज़े से है न लो मैं आ गई रोशनी जबसे इस तरा आशे हुए बदंग वाली शीतल को देखा है तबसे हमने अपनी जिंदगी से तुम्हेरा कनेक्शन काड़ दिया अब तुम रोशनी नहीं हमारे लिए सिर्फ एक पुचा हुआ बलभो एक टिम्टिमाती हुए मोंबती अरे क्या हुआ रहे रोशनी का बंदबस करो फिक्र मत करो रोशनी फिछे आता ही होगा सच हम क्या बाते हो रहे थी कुछ नहीं मैं रोशनी को सिर्फ यह कह रही थी कि जो होना था वो हो चुका अब जो होना है वो हो के रहेगा क्या बात कही है रोशनी भी आ गई ओई जरा इस मोंबती के लिए पाओं के जिवर तो लना इस पर खड़ी हो जा बाओं में ये नोकिला जरा लोगा चुबेगा तो खून बाएगा और जब खून बाएगा तो बहुत तकलीफ होगी बिलो ये मोंबती लो और इसको बुचने मत देना अगर ये बुच गई तो सब को खत्म कर दिया जाएगा तुमारे उस वोजी विजय को भी इस पर खड़ी हो जाओ वलीशा की हुकुमत में सब जायज है वलीशा तुम्हे अपने दादाजी की फिकर है कर नाई नहीं नहीं वलीशा इस पर मैं खड़ी रहूँगी और ये मोंबती मैं मैं बुचने नहीं दूँगी हाँ जशन का दिन है शादी से पहले तुम्हे नाश्ते गाते देखना चाहते हैं हमारा कैना मानती जाओ शादी में तुम्हारे दादा को भी शामिल किया जाएगा और हाँ नाश्ते गाते वक्त तुम्हारे सर पर इस ताज का बोज ना हो तो बहतर होगा हुक्म की तामील हो बहतर हो मूमबतिये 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 नी भोल मूमबतिये मुम बतिये, मुम बतिये नी बोल मुम बतिये तेरे संग क्या क्या बिती बोल सक्किये तेरे संग क्या क्या बेती बोल सक्खे नि बोल बोल सक्खे नि बोल बोल सक्खे मुंबतिये मुंबतिये नि बोल मुंबतिये तेरे संग क्या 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 बेती बोल सक्खे नि बोल बोल सक्खे मुंबतिये मुंबतिये नि बोल मुंबतिये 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 नी बोल मुंबतिये सर पे मोड़े चुनर बसंते कितना जलना है कितना तू चल ले एक घूत में वहां की नदिया जानी कैसे तू ने पीली हाँ जानी कैसे तू ने पीली काहे को तू अंपिती जाए सक्तिये मुंबतिये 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 नी बोल मुंबतिये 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 नी बोल मुंबतिये अपनी आशो अपना ही आच चल रे पागल है तू बिल्कुल पागल तेरे रूने में सब की दुख है तेरे दुख में कोई न शामिल है काहे को तु घुलती जाय सक्ये नि जाय सक्ये नि जाय सक्ये मुंबतिये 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 नि बुर मुंबतिये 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 हलो हलो विजे हमें विजे बोल रहा हूं, शीतल विजे, तुम यहां पहुंच चुकियों, यह इन लोगों को पता चल चुका है धोका हलो हलो, शीतल वली इश्या के साथ धोका जहरीली नगन अब तू जहरीली क्यास से तडप तडप कर मरेगी जेरी ली क्या से, चाल के! Oh my god मरोगी, यही मरोगी Hanif, क्या शुरू करो? जी जी जाम हुआ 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 है हमारा बाई अलीशा को फोजी विजय भगा कर ले गया लेकिन उसने ऐसा करके तुम साब की जिन्दगी पर मौत की मौर लगा दिया है मैं तुम लोगों को ऐसी मौत मारूंगा जो पूरे हिंदुस्तान के लिए सबक होगी शीतल कहां है शीतल वो बिचारी तो एक एक सांस के लिए दड़ रही है एक एक सांस के लिए हां एक घंटे के अंदर वो दम तोड़ देगी वलीशा उससे पहले तू मर जाएगा मर गाए मुझे मारने वाले तुझे मारने वाला भी जिन्दा है हत्यार फेंगो सब हत्यार फेंगो हत्यार फेंग दो है अपने आद्मेंसे कहो इनने खोल दे खोल दो है सबको खोल दो को को खोल दो लॉन लांग लिव इंड Anton आर्मी एंड लॉंग लिव विजय अब आई शरम एक है बाबू और एक है तू मंत्री कब बेटा भाड में क्या मैं और भाड में क्या मंत्री शीतल कहा है मैंने पूछा शीतल कहा है शाबाश रशीदा शाबाश ए रशीदा भून डाल इसको बहुँ बटन की रश्यदा है बहुँँ शीतल कहा है मैजा इसजय नूर के काति बहुँआ की तार रश्यु के परड़ Mayor श्यदा का ज़िस मुझा आए देखा है तो हें हैं को maar आञा बाद कै rier कल रहा है में खृरि है मेले वही मैंने अमिरीक का था और चार मेने कल लज्चा तुम्हारी बेड में यह कैसे हो सकता है तो गया मैं छोट भूर रही हूं अगर मेरे पास बंदुक होती तो मैं फोन करा राख देता बंदुक लाओ लो चाहा इसे देखो अभी बाबु रोशनी, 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 बाबू, अभी है रोशनी, मुझ चलिये नहीं रोशनी, जाओ बाबू, शीतल दीदी को धून कर बचालो, जाओ बाबू, आपको यह जंग चीतनी है रोशनी, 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 रोशनी राकेट लांचर लगा और उला दे इन सबको उला दे सबको फकीरा जैहिंद करनल ग्यानचंद जैहिंद मोहनदास तुम? हाँ ग्यानचंद अपने पोते के नक्षक अदम पर हूँ बोल वलीशा शीतल कहा है तो ये है वलीशा मैं जरा इसका कोट मार्शल तो कर लू बोल शीतल कहा है बोल शीतल कहा है वलीशा कुल्रोश तुम ठीक थो हो ना? हाँ मैं तु ठीक हूँ देको तुम या कैसे है जा तुम मा मैं अपा तुम तुम जैसे पापी बेटे की मौद बाप के हाथों ही होनी थी आज मेरे सर से तुम्हारे पापों का करजा उतर गया अपाप आज में अपाप खाली है, चलो, खाल, खाल, तेरे हाथ में भी बंदुक है, मेरे हाथ में भी बंदुक है, फिर, ये ले मेरी बंदुक, और ये दे तेरी बंदुक, अब मेरे हाथ में भी बंदुक है, तेरे हाथ में भी बंदुक है, फर्क इतना है, फिर वो बंदुक खाली है, और ये भरी ह विए भुट ते रिए विए भुट ते रिए जिंगया जी विजे विजे जाओ जाओ तुम अपनी शीदिल को बचालो मैने देख रूँगा जाओ तक्यू विकी गुट लुट संह मतबरो मत बारो मैं buटताथा हूँ कहा था चलो विरसा. चलो शीतल जीतल अजे जाटऑ जी आप लोग शीतल को समाली है मैं वलिशा को देखता हूँ शीतल चीतर, ताता जी मेरी बेटी मिल गई मेरी बेटी नहीं, हमारी बेटी कहो ग्यानचन मैं हाथ नहीं मिलाता, गले मिलता हूँ विजय ने कमाल कर दिया, पोता किसका है वलीशा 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 वलाए जिससे तूने मेरी बेहन नूर को मारा था आज मैं तुझे इसी से मालूगा ये लीजी आपका कैदी, अलीशा मैंने आपसे वादा किया था ना सर सब को छुडा कर लाओंगा और आपका कैदी भी आपको वापस करूँगा अब चाहे आप मेरा खोट माशित कर लीजे थेंकई वीजे, थेंक्यू बैरी मच मैंशन नौट वीजे, मुझे तुम पर फकर है आर और मुझे फकर है इं सब पर मुझे फकर है अपने दादा पर दादा था ग्रेट येज, दादा दी ग्रेट दादा दी ग्रेट नहीं, इंडिया दी ग्रेट, इंडिया दी ग्रेटेस्ट, इसी लिए सब मिलकर बोलो, जै हिंद, जै हिंद इंडिया दी ग्रेटेस्ट, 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 इंडिय झाल झाल